वेलकुम तो माई यूटूब चैनल आज में की वीडियो में मैं आपके शेयर करने वाली हूं कि आप नेल एक्सेंशन किस तरीके से लगा सकते हैं आज की वीडियो आपकी बहुत जादा स्पैशल होने वाली है क्योंकि यह वीडियो आपकी रिक्वेस्ट पर मैं आज लेकि आई हूं इंस्टाग्राम पे कुछ दिन पहले पोस्ट किया था अपने नेल एक्सेंशन की अनबोक्सिंग वीडियो जिससों आप सबने बहुत जादा प्यार दिया तो आपने उसको प्यार तो दिया लेकिन उसके साथ मुझे बहुत सारे कोशन दिये जिसके अंसर देना म बहुत जादा मुश्किल हो रहा था इस करके मैं आपके लिए वीडियो लेके आई हूं इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कि आप नेल एक्सेंशन किस तरीके से लगा सकते हैं और इनको लगाने के लिए आपके पास कितने प्रोड़क्त होने चाहिए और ये पूरे एक्सेंशन किट के अंदर मुझे कौन-कौन से प्रोड़क्त रसी हुए थे चो इसकी पूरी डेटेल में आपको आज इस वीडियो में दूंगी तो लेस्टार्ट माइव वीडियो हम बात कर लेते हैं कि नेल एक्सेंशन क्या होते हैं और हमारे फेक नेल्स आइस के दूर्ट हूए नहीं होते तो हमको ऐसे आपने हातों में बहुत जाता प्रोडम होती हैं कि यहांड़को डिफरैंस थी नहीं तो पूरी किट के अंदर मुझे जितने भी प्रोड़क्ट रेसीव होए थे वह इनफ है यानि इसके अकोर्डिंग ली आप अपने पूरा जो नेल आर्ट है और नेल एक्षेंशन है कर सकते हो यानि नेल आर्ट तो अलग चीज है तो नेल आर्ट के बारे में भी मैं इसलिए बहुत जाता शौक है तो नेल आर्ट भी अगर आप जानना चाहते हैं कि उसके लिए आपको कौन से प्रोड़क्ट चाहिए तो आप कमेंट पर जुरूर बताना मैं आपको नेल आर्ट के जितने प्रोड़क्ट है वो भी आपके साथ रिव्यू वीडियो जुरूर शेयर क आपको बहुत जादा पढ़ जाएगा लेकिन यह पूरी एक किट के अंदर तो यह आपको बहुत जादा सस्ता पड़ा है तो आप इसको जुरूर बाइग कीजिए कमेंट शेक्शन में में इसका लिंक जुरूर शेयर करूँगी आवासे इसको बाइग कर सकते हैं इस पूरी किट में कौन कौन से प्रोड़ाक रसीव हुए है लेकिन आपको पैकेजिंग से काम नहीं है यह वाले नेल्स आपके जो दूसरे नेल्स आते हैं उन से ज़ादा better होते हैं तो ये नेल्स बहुत जाए अच्छे हैं इसमें आपको आप देख सकते हो 123456789 10 यानि आपको ये अलग अलग नंबर के नेल्स मिलते हैं आप confused ना हो ना क्योंकि ये इसमें आपको numbers लिखे रहते हैं और वो आप किस तरीके से चेक करोगे मैं आपको आज इस वीडियो में दिखा दूगी कि आप अपने nail की shape किस तरीके से select कर सकते हैं ताकि आपके nail अच्छे से नेल आपका extension आपके नेल्स पे टिक जाएं तो यह है आपका इस पूरी किट में पहला प्रोड़ा एक्स प्रोड़क्ट जो इस किट में हम मुझे रसीव हुए है वो यह टू पॉली जेल्स रसीव हुए है तो आप देख सकते हैं यह 30 ml के पॉली जेल है एक वाइट मिला है एक पिंक कलर का मिला है तो बहुत जादा आप कह सकते हैं कॉंटिटी अच्छी है आप इसमें बहुत बार अपना नेल एक्सेंशन कर सकते हैं घर पे बैठे बैठे तो आप यह देख सकते हैं में का क्लोज़व लुक भी आपको इस वीडियो में दिखा दूगी तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी तो आप स्किप कर सकते हैं जो मैं आपको शेयर करना जाती हूँ वह आप स्किप ना करें तो प्लीज आप वीडियो को पूरी देखे तो आप देख सकते हैं यह पोली जल मुझे रिसीव होए हैं फट्टी अमल के नेल एक्सेंशने के लिए जरूरी है तो आप देख सकते हैं यह फापन करेंगे और इसके अंदर आपको केवल इसके साथ मिल जाती है तो आपको कोई extra आपको वाय करने की जुरूरत नहीं है आपको सिर्फ इधर इधर ऐटाच कर रहा है और यह आपको ओनों का बटन है तो यह आप इसको यूज कर सकते हैं कैसे करना है वह तो मैं आपको इस वीडियो में आगे बता ही रही हूं प आपके नेल फाइल करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि आपके नेल की बहुत ज्यादा अच्छे शेव यह आपको जैसे पसंदा आप वैसे अपनी इस से शेव अपनी अकोर्डिंग ली बना सकते हैं तो यह भी प्रोड़क बहुत जादा इंपोर्टन है आपके distraction के लिए नेक्स प्रोड़क है ये नेल शिप सल्यूशन यह भी प्रोड़क आप आप यह जो भी इस किट में तो यह है जो आपके पोली जेल को इज बालन्स बनान के यानि उसको सेट करने में सबसे पुरदा कम 100 ml का मिल जाता है तो इनफ है पूरी बोटल यह एज़ा थेनल की तरह काम करता है यानि आप इससे अपना नेल रिमूब भी कर सकते हैं तो आप इसको डबल परपस से यूज कर सकते हैं तो एक इस तरीके से आपको मिल जाती है पूरी बोटल इसके साथ आपको एक स्मौल से लास मिल जाता है जो कांट ग्लास है तो आप देख सकते हैं इसको आपको जब भी यूज करना आपको इसके अंदर ढालना है फिर ही यूज करना है इसको इस ओपन में छोड़े ना वरना यह ड्रायर हो जाएगा तो यह इसके लिए आपको इसके साथ यह मिला है है next इसके साथ जो next product मिले हैं वो है ये clips जो आपके नेल को as a set करने में help करते हैं सो आप देख सकते हैं मुझको यहाँ पर five clips मिले हैं आप जब भी अपना नेल extension करेंगे तो one one hand करके करेंगे आप पूरे दस ने लुक को तो यह साथ नहीं कर सकते सो यह बहुत अच्छा है कि यह बहुत टाइट नहीं है अगर टाइट होते तो आपके जो नेल का extension है उसको set करने में यह बहुत जादा problem करते तो यह अच्छा colorful आपको रसीव होएंगे तो बहुत अच्छे हैं आप यह भी देख सकते हैं नेक्स स्केट में जो मुझे रसीव हुए है वो है यह acrylic का ब्राश विसके अंदर आपको ब्राश के साथ अधर साइड आपको spatula मिल जाता है आप देख सकते हैं आप spatula से आप किस काम आएगा देखिए यह हमारे को product as a receive करने के और application के लिए भी काम आता है और यह हमारे नेल जो skin होती है नेल के उसको थोड़ा सा पीछे push करने के काम आता है क्योंकि हमारे skin एज़ा हमारे नेल के उपर जादा place को रखी होती है तो इसको पीछे करने के लिए ताकि हमारे नेल अच्छे सेट हो जाए उसके लिए spatula बहुत जादा जुरूरी है और हमारे यह brush जिसके accordingly हम अपने poly gel को अपने नेल में transfer करेंगे अच्छे से वह मैं आपको वीडियो में आगे दिखाने वाली हूँ तो यह सारे प्रोड़क आप देख सकते हैं कि इतने ही प्रोड़क थे और यह बहुत जादा important है देखिए और भी प्रोड़क होते हैं कि आपको primal हमारे नेल्स के उपर थोड़ा base code यह भी चाहिए होता है लेकिन अगर नहीं भी है तो ठीक है चलेगा आपको एक्स्टा आ प्रोड़क है तो आज जो नेल एक्षेंशन में करने वाली हूलं मैंने पहली बार कि रहे हैं आप यह मत समझेयेगा कि यह नेल एक्षैंशन में करती रहती हूँ तो मैं expert हूं नहीं मैं आपकी तरह ही beginners हूँ देखिए मुझे हर चीज ही नहीं आती लेकिन आप्ट्राइ तो आपको भी आजाएका तो मैंने फिर्स टम ट्राय किक था मैंने व 1 वीडियो दिखके आपको यह जरूर बनाना आ जाएका आपको बिलकूल 65 अजाल तो साहए आपको देख सकते हैं जितना जिका् кас थी मैंने वोले समान को ले लिया हैं सो मेरे को नेल एक्षेंशन के लिए अपने लिए एक परफेक्ट नेल सेलेक्ट करना है तो देखिए इसमें आपको दो साइज मिल जाते हैं और उसमें नंबर्स भी लिखे हुए हैं कि वान टू ऐसे करके तो आपका जो साइज होगा वा गिस सेले खार से बढ़ा होता है तो मेरे को परफेक्ट लिए भाइञा तो आपके जाता घटा किया कि ढाट थीःक नांको तो मेरे को यहां पर ऑफेक्ट साही था सो मैंने आप स्पैचुला से अपने स्कीन को जो थाम किया है थोड़ा सा पुश करके पीछे किया है क्योंकि बहुत पर स्कीन के ऊपर अगर लग जाता है अपना हमारा नेल्स तो वह सही नहीं बैठता पेन होती है तो आपको जो आपको बॉफर नेल है उससे आपने नेल की थोड़ी शाइन को जुड़ी कर रहा है जरूरी भी नहीं है करना चाहते है तो भी कर लीजिए तो यह सेलीशन है स्लिप सेलीशन इसको आपको थोड़ा सा एज़े इन्होंने काच का एग लास दिया स्मौल सा समें डाल लीजिए तो आपको जादा नहीं डालना वनना यह तो आप में जो हमारा फेक नेल है इसके ऊपर मैं अपना पॉली जेल एजा ट्रांसफर करूंगी आप ड्रेक्ट भी डाल सकते हैं या स्पैचुला से डाल सकते हैं कोई इतना बहुत बड़ा मैथड नहीं है बहुत सब्सक्राइद में टीक्षा, तो आपको ऐसे रखना है इसको एक शेप देनी है अपने नेil की बहुत थिक आपको ये ने आपको spread करना है अपने पूरे नेल्स के उपर स्लिप शुल्यूशन में अपना ब्रश डिप होगा तो यह बहुत इसली काम करता है क्योंकि स्लिप शुल्यूशन अगर लगा होता है तो पॉली जल आपके ब्रश पर चिपता नहीं है वह बहुत स्टिकी होता है तो आप देख आप देख सकते हैं I mean अच्छे से अच्छे से अब आप इसको अपने नेल्स के उपर as a place कर लें अब आप इसको पलेज कर लें तो आप इसको या तो ऐसे ही ढृट कर लें या अप कॉड़ा सकते हैं कुछ इस तरीके से तकि यह बिल्कुल the cannot again मैं डos करोंगी कि आप clip को avoid करें, क्योंकि आप जब भी clip लगाते हैं, तो थोड़ा सा poly gel आपका बहार निकलने लग जाता है, जो आपकी shape को खराब कर देगा, तो यहां तक का process आपका easy था complete हो चुका है, लेकिन अगर आप अपने nails को और बढ़ा करना चाते हैं, तो आप brush की help से इसको ऐसे बह आपको USB cable तो मिलता ही है, इसको आपको charger के साथ attach करना है, एक button दे रख है, आपको इसकी light आपको 60 second के बाद अपने आपी off हो जाती है, अब आपको करना का इसको dry करना है, तो यह dry होने के बाद बहुत ही ज़्यादा hard हो जाता है, थोड़ा थोड़ा गरम गरम सा यह आपका नेल फील होता है, अब यहाँ पर आपको अपने नेल को remove करना है, जो आपका जो fake nail था, बहुत easily remove भी हो जाता है, तो आप देख सकते हैं कितनी easy तरीके से आपका यह nail extension मेरा complete हुआ है, तो आप देख सकते हैं, वैसे तो shape ऐसे भी ठीक लगते हैं, लेकिन आप इसको और भी share दे सकते हैं, आपके जो भी पसंद है, आपको Square पसंद है, Round पसंद और एक टीखी से आती है, जो भी आपको पसंद है, आप पर अपो कोई भी अपना favorite nail paint लगा लीजिये, कोई भी nail art कर लीजिये, बहुत ही प्यूदिफू लगता है तो यहां पर मैंने रेड गलर का यह नेल पेंट लगाया है तो यह देखी मेरे पास टाइम नहीं ता इस वीडियो को शूट करने के लिए मैंने रात के तीन बजी वीडियो शूट किया है तो थोड़ी सी कटबर हो जाएगी तो प्लीज इगनोर कीजिए आप इसमें नेलाग भी कर सकते हैं जो भी आपको पसंद हो तो आपको मेरे ये वीडियो अच्छी लगे हो आपको अच्छी लगे है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जुरूर कीजिए ताकि मैं आपके लिए ऐसी और वीडियो लेके आ सकूँ बाइबाइ